All India Anti-Terrorist Front की अध्यक्ष मनिंदर जीत सिंग बिट्टा ने कहा कि खालिस्तान पर सिर्फ राजनीती हो रही है अवल तो कभी खालिस्तान बनेगा नहीं और अगर ऐसी नौबत आई भी तो उसके लिए हमारे जैसे देश भक्तों की लाश पर से गुजरना होगा बिट्टा पिछले दो दिन से जोटपर में नीजी कारिक्रमों में शरकत करने आये हैं यहां पत्रकारों से बाचीत में उन्होंने ये बात कही उन्होंने कहा कि पुरा सिक समाज एक जुट हो गुर्द्वारा साहिब संगत एक अद्रित कर ले और कहे हमें खालिस्तान नहीं जाही इसके बाद आप देखिए ये आंदोलन पूरी तरह से खत्म हो जाएगा उन्होंने कहा हमें पाकिस्तान से नहीं मिलना ये देश के दुश्मन है जिनकी गलतियों से 1984 में दंगे हुए और Operation Blue Star हुआ उनकी गलतियों से 36,000 बेगुना लोगु को पंजाब में कतले आम हुआ कहा कि मैं भारतिये पहले हूं और सिक बाद में और इसके लिए कई गोदिया और बम खाने को भी देया है उन्होंने कहा कि कुछ लोग बिट्टा को कौम का गद्दार कहते हैं भले ही कहे लेकिन मैं देश का गद्दार नहीं बनूगा धर्म के ठेकेदारों को सड़क पराकर खालस्तान का समर्थन करने वाले इन देश द्रोहियों को कहना ही होगा कि तुम गलत हो और तुम्हारे कारण ही हमारे बच्चे फ़से हैं कनाडा में आतंकवादियों के मरने पर मातम मनाया जा रहा है लेकिन मैं कह दूँ कि इन लोगों ने जो हमें सुन्दर पहनावा गुरु महराज ने दिया है उसको भी बिकाडने का काम किया है सरदार बनाना है तो जग्दीत सिंग अरूडा और एर मार्शल आरजन सिंग जैसे बनो जो रास्टर के लिए सेवा कर रहे थे उन्होंने कहा कि कनाडा सरकार खालस्तानियों के खून से बनी है और अभी वहाँ इलक्षन है इसलिए इस मुद्दे को हवा दी जा रही है समाज के लोगों को ही सामने आकर खालस्तानियों को जवाब देना होगा हर बार हम केंद्र की मोदी सरकार के भरोसे नहीं रह सकते